Aaj mai apko बताऊंगा Mean Deviation के अंदर discrete series के क्वेश्चन कैसे सोल्व करते हैं। देखिए, Mean Deviation सोल्व करने के दो तरीके हैं, या तो आप Mean Deviation को मीन की हेल्प से निकालिए या आप Mean Deviation को मीडियन की हेल्प से निकालिए। अगर क्वेश्चन के अंदर मीन दिया गया है, मतलब आपसे स्पेशल ये बोला गया है कि Mean Deviation मीन से निकालिए, तभी आपको मीन से निकालना है, अदरवाइज आपको हमेशा मीडियन से ही Mean Deviation निकालना है। मैं दोनों के ही फॉर्मूले बता देता हूँ। अगर आप Mean Deviation को मीन से निकालते हैं तो उसका क्या formula होता है, अगर आप Mean Deviation को मीडियन से निकालते हैं तो उसका क्या formula होता है। सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ, अगर हम Mean Deviation को मीन से निकालते हैं तो उसका क्या formula होता है। Mean Deviation और M D is equal to sigma F, ये मॉडुलस का साइन है, एक्स माइनस एक्स की बार अपॉन में सिग्मा एफ। फिर नीचे दिया गया है sigma F modulus D upon में सिग्मा एफ। देखिए, जो यहाँ पर एफ है वो है फ्रीक्वेंसी, जो एक्स है वो है ऑब्जर्वेशन, जो एक्स की बार है वो है मीन, अपॉन में जो ये सिग्मा एफ है ये है जो हमें फ्रीक्वेंसी दी गई है उन सब का टोटल। यहाँ पर मैंने वही लिखा है, आप देख सकते हैं। अब जो ये कोफिशिएंट ऑफ Mean Deviation है ये होता है Mean Deviation मतलब MD अपॉन में मीन मतलब एक्स की बार। अब मैं आपको बताता हूँ, अगर हम Mean Deviation को मीडियन की हेल्प से निकालते हैं तो discrete series में उसका क्या formula होता है। Mean Deviation और M D is equal to sigma F, modulus के अंदर है एक्स माइनस मीडियन अपॉन में सिग्मा एफ, उसके नीचे लिखा हुआ है sigma F modulus D upon में सिग्मा एफ। तो यहाँ पर एफ क्या है, फ्रीक्वेंसी, एक्स क्या है, ऑब्जर्वेशन, एम ई क्या है, मीडियन। तो एक्स माइनस एम ई करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, डेविएशन। ये एफ डी मॉडुलस क्या है, हमें क्या है एंड में फ्रीक्वेंसी को डेविएशन से मल्टीप्लाई करना है और उन सब का सिग्मा करना है। सिग्मा एफ का मतलब क्या है, जो हमें फ्रीक्वेंसी दी गई है उन सब का सम करना है। देखिए ये सब चीज़ें आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से जब आएगी जब मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू इन्हें समझाऊंगा। कोफिशिएंट ऑफ MD क्या होता है, Mean Deviation मतलब MD अपॉन में मीडियन मतलब M E. Question, calculate mean deviation and coefficient of mean deviation from the following data. अब देखिए इस क्वेश्चन के अंदर कहीं भी ये नहीं बोला गया कि आपको Mean Deviation मीन से निकालना है या मीडियन से निकालना है, तो हम क्या है यहाँ पर Mean Deviation को मीडियन से निकालेंगे। ठीक है जी। मार्क्स दिए गए हैं दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी। ठीक है। नंबर ऑफ स्टूडेंट दिए गए हैं दो, आठ, सोलह, छब्बीस, बीस, सोलह, सात, चार।
ठीक है, इसका क्या मतलब है जी? दस नंबर लाने वाले दो बच्चे हैं, बीस नंबर लाने वाले आठ बच्चे हैं, तीस नंबर लाने वाले सोलह बच्चे हैं, चालीस नंबर लाने वाले छब्बीस बच्चे हैं, पचास नंबर लाने वाले बीस बच्चे हैं, साठ नंबर लाने वाले सोलह बच्चे हैं, सत्तर नंबर लाने वाले सात बच्चे हैं, अस्सी नंबर लाने वाले चार बच्चे हैं। हमने मार्क्स को एक्स लिख लिया, नंबर ऑफ स्टूडेंट को एफ लिख लिया, मतलब फ्रीक्वेंसी लिख लिया। और फ्रीक्वेंसी लिखने के साथ साथ हमने कैलकुलेटर का यूज करा और सिग्मा एफ निकाल लिया। सिग्मा एफ को हम एन भी बोलते हैं। ये आ गया 99। फ्रीक्वेंसी से हमने क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकाल ली, जो कि है दो, दस, छब्बीस, बावन, बहत्तर, अट्ठासी, पचानवे, निन्यानवे। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले मीडियन निकालेंगे। देख लेते हैं मीडियन कैसे निकालेंगे। मीडियन कैसे निकालते हैं मैंने काफ़ी अच्छे तरीके से आपको प्रीवियस वीडियो के अंदर बताया हुआ है, आप उन वीडियो को देखना, आपको चीज़ें ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ आएगी। स्टेप वन के अंदर हम क्या करते हैं, कभी भी मीडियन निकालना हो तो जो हमें डाटा दिया जाता है उसको असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में लगा लेते हैं। दूसरे स्टेप के अंदर हम क्या करते हैं, सी एफ निकालते हैं, क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी निकालते हैं। वो किससे निकलती है, फ्रीक्वेंसी से। थर्ड स्टेप के अंदर हम क्या करते हैं, formula अप्लाई कर देते हैं। Discrete Series के अंदर मीडियन निकालने का क्या formula होता है, size of N plus one whole upon two item. ठीक है, हमारा एन क्या है, यहाँ पर एन का मतलब है सिग्मा एफ, वो क्या है 99, हम पुट कर देंगे। 99 प्लस वन करा तो हो गया 100, 100 अपॉन में 2 करा तो हो गया 50। तो मीडियन क्या आया हमारा, साइज ऑफ फिफ्टी आइटम। अब हम सी एफ के अंदर देखेंगे कहीं पर 50 है, हमने देखा सी एफ के अंदर कहीं भी 50 नहीं है, लेकिन 52 है। जो इनकी फोर्थ ऑब्जर्वेशन है उसके अंदर सी एफ 52 है। तो इसके जस्ट अपोजिट साइड वाली हम ऑब्जर्वेशन देखेंगे क्या है, 40, 40 मार्क्स। तो हमारा मीडियन क्या आ जाएगा यहाँ पर, 40 मार्क्स। डेविएशन निकालने का क्या तरीका है, ऑब्जर्वेशन में से मीडियन को माइनस कर देंगे और सारी आइटमों को मॉडुलस के अंदर रखेंगे। मैंने यही करा है, X minus median is equal to deviation. Ten minus forty आ गया minus thirty, twenty minus forty आ गया minus twenty, thirty minus forty आ गया minus ten, forty minus forty आ गया जीरो, फिफ्टी माइनस फोर्टी करा तो आ गया टेन, सिक्सटी माइनस फोर्टी करा तो आ गया ट्वेंटी, सेवेंटी माइनस फोर्टी करा तो आ गया थर्टी, एट्टी माइनस फोर्टी करा तो आ गया फोर्टी। अब हम क्या करेंगे, जैसे कि हमारे फॉर्मूले के अंदर है, हमें क्या है, फ्रीक्वेंसी को डेविएशन से मल्टीप्लाई करना है, तो मैं वही करूँगा। फ्रीक्वेंसी है हमारी दो, आठ, सोलह, छब्बीस, बीस, सोलह, सात, चार, इनको डेविएशन से मल्टीप्लाई कर देंगे। वही करा, टू इंटू थर्टी सिक्सटी आ गया, eight into twenty one sixty, sixteen into ten one sixty, Twenty six into zero zero, twenty into ten two hundred, sixteen into twenty three twenty, seven into thirty two hundred ten, forty into four one sixty. हमें क्या है, यहाँ पर भी कैलकुलेटर का यूज करना है और सिग्मा एफ डी निकाल लेना है। मतलब हमें क्या है, फ्रीक्वेंसी को मॉडुलस डी से मल्टीप्लाई करना है पहले, तो फिर सभी को ऐड कर लेना है, एग्रीगेट कर लेना है, सिग्मा निकाल लेना है, सिग्मा एफ डी मॉडुलस। ठीक है, ये आ गया हमारा बारह सौ सत्तर। अब हमें कुछ नहीं करना, सिर्फ वैल्यू पुट करनी है। Mean deviation का क्या formula होता है, sigma F D modulus upon में सिग्मा एफ। तो सिग्मा एफ डी मॉडुलस हमारा क्या आया था बारह सौ सत्तर अपॉन में सिग्मा एफ क्या था हमारा निन्यानवे मैंने पुट कर दिया, कैलकुलेटर का यूज करा तो हमारा Mean Deviation आ गया ट्वेल्व पॉइंट एट टू। ऐसे ही कोफिशिएंट ऑफ Mean Deviation निकालना है, उसका क्या formula होता है, Mean Deviation अपॉन में मीडियन। हमारा M.D क्या आया ट्वेल्व पॉइंट एट टू पुट कर दिया, अपॉन में मीडियन क्या आया था फोर्टी पुट कर दिया, कैलकुलेटर का यूज करा तो हमारा कोफिशिएंट ऑफ M.D आ गया zero point three two zero five. उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। आप देख सकते हैं बिल्कुल सेम क्वेश्चन है। अब इसी क्वेश्चन के अंदर मैं आपको Mean Deviation को मीन की हेल्प से निकाल के दिखाता हूं। ठीक है जी, क्वेश्चन है calculate mean deviation and coefficient of mean deviation from the following data. Marks दिए गए हैं ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty. Number of student दिए गए हैं दो, आठ, सोलह, छब्बीस, बीस, सोलह, सात, चार। मैंने मार्क्स को एक्स लिख लिया, नंबर ऑफ स्टूडेंट को एफ लिख लिया और मैंने मीन निकाल लिया डायरेक्ट मेथड से। मैंने क्या करा, एफ एक्स कर लिया, मतलब जो हमें ऑब्जर्वेशन दी गई थी उसको फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई कर लिया और कैलकुलेटर का फुल यूज कराए तो हमारा एफ एक्स आ गया twenty, one sixty, four eighty, one thousand forty, one thousand nine sixty, four ninety, three twenty. तो यहाँ पर मैंने क्या करा, सिग्मा एफ एक्स कर लिया, वो आ गया चार हज़ार चार सौ सत्तर। सिग्मा एफ करा तो वो आ गया नाइन्टी नाइन। अब मैं क्या करूँगा, मीन निकाल लूँगा, मतलब एक्स की बार निकाल लूँगा। वो क्या formula होता है उसका, सिग्मा एफ एक्स अपॉन में sigma F. Sigma F X क्या आया हमारा चार हज़ार चार सौ सत्तर अपॉन में सिग्मा एफ क्या था नाइन्टी नाइन। कैलकुलेटर का यूज करा तो हमारा मीन आ गया forty five point one five. अब हम क्या करेंगे, डेविएशन निकालेंगे। डेविएशन कैसे निकालेंगे, ऑब्जर्वेशन में से मीन को माइनस कर देंगे। Ten minus forty five point one five करा तो आ गया thirty five point one five. Twenty minus forty five point one five करा तो आ गया twenty five point one five. Thirty minus forty five point one five करा तो आ गया fifteen point one five. Forty minus forty five point one five करा तो आ गया five point one five.
Fifty minus forty five point one five करा तो आ गया four point eight five. Sixty minus forty five point one five करा तो आ गया fourteen point eight five. Seventy minus forty five point one five करा तो आ गया twenty four point eight five. Eighty minus forty five point one five करा तो आ गया thirty four point eight five. अब हम क्या करेंगे, जो हमारा डेविएशन आया है उसको फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई कर देंगे और हम क्या है कैलकुलेटर का यूज करेंगे। फ्रीक्वेंसी को जब हम डेविएशन से मल्टीप्लाई करेंगे, लास्ट में हमने क्या करना है, उन सब का एडिशन करना है, उन सब का एग्रीगेट करना है। तो ये एग्रीगेट करने के बाद हमारा आ गया twelve hundred ninety five point seven five. अब हमें कुछ नहीं करना, जो हमारी वैल्यूज निकल के आई है उन सभी वैल्यूज को फॉर्मूले के अंदर पुट करना है। Mean deviation is equal to sigma F D modulus. Sigma F D modulus की क्या वैल्यू आई थी, बारह सौ पचानवे पॉइंट सेवन फाइव अपॉन में नाइन्टी। कैलकुलेटर का यूज करा तो आ गया थर्टीन पॉइंट जीरो एट। ऐसे ही हम कोफिशिएंट ऑफ मीन का formula होता है मीन, तो MD क्या आया हमारा थर्टीन पॉइंट जीरो एट पुट कर लिया, अपॉन में मीन क्या आया था फोर्टी फाइव पॉइंट वन फाइव, वो भी पुट कर लिया। कैलकुलेटर का यूज करा तो कोफिशिएंट ऑफ Mean Deviation आ गया zero point two eight nine seven. मुझे उम्मीद है Mean Deviation के अंदर discrete series के क्वेश्चन कैसे सोल्व करते हैं आपको आ गए होंगे। अगर किसी बच्चे को कोई डाउट है तो बेधड़क बेझिझक होके कमेंट कर सकता है, मैं उसका डाउट क्लियर करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। हमारे साथ ऐसे ही जुड़े रहिए, मैं आगे भी आपके लिए ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो बनाता रहूँगा। Thank you for watching.